हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ गाइस आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के लिए एक ऐसा ट्रिक लेकर आए हैं जिसके सीखने के बाद गाइस अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई भी online आएगा तो आपके पास एक notification आ जाएगा कि अब वो बंदा आपके व्हाट्सएप पर online आ चुका है और आप उनसे ऑनलाइन चैट कर सकते हो। तो गाइस ऐसा होता है कि आपको अगर व्हाट्सएप पर किसी से भी ज़रूरी बात करनी होती है तो आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करते हो और ओपन करके देखते हो तो वो बंदा online नहीं होता है। फिर आप क्या करते हो, थोड़ी देर के बाद फिर ट्राई करते हो, लेकिन गाइस आप थोड़ी देर के बाद क्या देखते हो कि वो बंदा online तो आया हुआ था लेकिन आपको पता नहीं चला और चला भी गया। तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम आप सभी को बताएंगे कि किस तरह से अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई भी online आता है तो उसकी notification आपको मिल जाएगी कि ये बंदा आपके व्हाट्सएप पर online आ चुका है और आप उससे ऑनलाइन चैट कर सकते हो। तो गाइस वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर से बने रहिएगा। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, अगर आप स्किप करते हो तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल Tech India Pe को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के notification को जरूर से अलाउ कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोज़ लाता रहता हूँ जिसकी notification आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आपको इस ट्रिक को सीखने के लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ से अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद गाइज़ आपको ऊपर में सर्च बार में सर्च करना है वास्टेड। जैसे ही आप इतना सर्च करोगे गाइज़ आपको ऊपर में ही ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। गाइज़ आपको यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेना होगा। चलिए दोस्तों, हम यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल कर लेने के बाद गाइज़ आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, ऑन इंस्टॉल का और ओपन का। और गाइज़ आपको यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसे ओपन करोगे गाइज़ आप देख सकते हो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाता है और आपको नीचे के साइड में कंटिन्यू वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इसे कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही इसे कंटिन्यू करोगे गाइज़ आपको कुछ परमिशन को अलाउ करने होंगे। चलिए दोस्तों, यहाँ से हम इस परमिशन को अलाउ कर देते हैं और अलाउ करने के बाद गाइज़ आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, I am new user या फिर I am already registered user. यानी कि पहला जो ऑप्शन है इसका मतलब ये है कि अगर आप नए हो तो यहाँ आपको पहले वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है, अगर आप पुराने हो या आपने इस एप्लीकेशन का यूज़ किया है तो आप सेकेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो। गाइज अगर आप नए हो तो फर्स्ट वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर सबसे पहले I am new users वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ से एग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और एग्री करने के बाद एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इतना करोगे गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाता है। तो फ्रेंड्स इतना कर लेने के बाद गाइस आपको ऊपर के साइड में एक प्लस वाला आइकन देखने को मिल रहा होगा। आपको यहाँ से इसे ऐड वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इतना करोगे गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दो बॉक्स देखने को मिल रहे होंगे।
फर्स्ट वाला बॉक्स जो है आपको उसमें उस बंदे का नंबर डालना है जिसका आप ट्रैक करना चाहते हो कि वो बंदा कब ऑनलाइन व्हाट्सएप पर आता है और कब जाता है, उसका नंबर आपको यहाँ पर से टाइप कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं उस बंदे का नंबर टाइप कर देता हूँ जिस बंदे का मैं जिस बंदे का मैं चाहता हूँ कि वो बंदा व्हाट्सएप पर online आए और मुझे पता चल जाए। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ से उस नंबर को ऐड करना है। सेकेंड वाला जो बॉक्स है आपको उसमें उस बंदे का नाम लिखना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ से इस बंदे का नाम लिख देते हैं। नाम ऐड करने के बाद गाइस आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप देख सकते हो यहाँ से उस बंदे का जो है यहाँ से कांटेक्ट देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इतना कर लेने के बाद गाइस आपको यहाँ पर सिंपली बेल वाला आइकन साइड में देखने को मिल रहा होगा। फ्रेंड्स, ये जो है वो डिसेबल है, आपको इसे इनेबल कर देना है ताकि वो बंदा जब जब आपके व्हाट्सएप पर online आए उसकी notification आपको मिल पाए। फ्रेंड्स, इस ट्रिक के ज़रिए आप इतना ही नहीं बल्कि ये भी पता कर सकते हो कि वो बंदा कब व्हाट्सएप पर online आता है, कितनी देर रहता है और कब कब आता है, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप व्हाट्सएप पर कोई बंदा अगर आपका व्हाट्सएप पर online आता है तो उसकी notification आपको मिल जाएगी, जिसके ज़रिए आप उनसे ऑनलाइन चैट कर सकते हो और आप पता कर सकते हैं कि वो बंदा कितनी देर तक online रहता है और कब कब रहता है और कितने टाइम तक online वहाँ पर था। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट को यहाँ से ट्रैक करके और उसे पता कर सकते हो कि वो कितनी देर तक online आता है और कब कब आता है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो आपको? I hope guys video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही न्यू वीडियोज़ को लेकर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।